हेलो एवरीवन, Rekha Recipe में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मशरूम, जिसको मैंने शिमला मिर्च के साथ बनाया है। मशरूम तो आपने पहले भी खाया होगा, लेकिन एक बार इसको इस तरह से शिमला मिर्च के साथ बनाइएगा। अगर आप मशरूम पसंद नहीं करते तो एक बार इस तरीके से बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और बनाना इतना आसान है कि कोई भी बना सकता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज, एक शिमला मिर्च और 250 ग्राम मशरूम लिया है। सभी चीज़ों को मैंने बड़े टुकड़ों में इस तरह से काट रखा है। मशरूम को मैंने गर्म पानी से धो लिया है और यहाँ पर दो टमाटर का इस तरह से पेस्ट बना लिया है। टमाटर को मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें, उसके बाद इसको यूज करें, इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर पैन में सबसे पहले दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है उसमें शिमला मिर्च और प्याज जो हमने काट के रखे हैं वो डाल दें। और ये मेरा पैन थोड़ा बड़ा है तो मैं इसी को साइड करके इसी में मशरूम को भी फ्राई कर लूँगी। तो पहले शिमला मिर्च और प्याज को इस तरह से साइड कर दें और इसी पैन में अब हम मशरूम डालेंगे। सब्जी को हमें दो मिनट भूनना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस दो मिनट तक इसको चला लेना है। अगर आपका पैन या कढ़ाई छोटा है तो सब्जी को पहले भून के निकाल लें, उसके बाद मशरूम को उसी में डाल के दो मिनट तक इस तरह से फ्राई करके निकाल लें। लेकिन यहाँ पर मेरे पैन में बहुत जगह था तो मैंने एक साथ ही दोनों चीज़ों को डाल दिया है। तो यहाँ पर इसको दो मिनट तक भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना है। बस इसको अब हम निकाल लेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पर मशरूम को बिना फ्राई किए भी सब्ज़ी बना सकते हैं, लेकिन आप अगर इस तरह से हल्का सा उसको सेलो फ्राई करके सब्ज़ी बनाएंगे तो उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो एक बार इस तरह से फ्राई करके जो बनाइएगा। कि मैंने निकाल लिया। अब इसी पैन में थोड़ा सा मैं तेल और डालूँगी। तेल में थोड़ा ज़्यादा यूज कर रही हूँ। तेल को गर्म होते हैं उसमें आधा चम्मच जीरा, दो दालचीनी का टुकड़ा और एक ये बड़ी वाली इलायची को इस तरह से मैंने तोड़ के डाला है। अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। दालचीनी और ये जो इलायची होती है ना, इसको ऐसे तेल में डाल के भूनने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में, ये ज़रूर डालें। प्याज को कलर चेंज होने तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ये वन थर्ड चम्मच हल्दी का और यहाँ पर आधा चम्मच धनिया डालेंगे। धनिया पाउडर डाल के अच्छे से मिला लें। मसाले को हमें कुछ सेकंड तक चला लेना है, इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हमने जो टमाटर पीस के रखा है वो डालेंगे। टमाटर डाल के मिला दें और टमाटर जब आप डालते हैं, टमाटर के डालने के साथ ही इसमें नमक डाल दें। तो यहाँ पर मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिला दें और मिला के इसको ढक दें। ढक देने से टमाटर जल्दी पक जाता है, लेकिन आप चाहें तो बिना ढके हुए मसाला को अच्छे से भून सकते हैं। बस मसाला ठीक से भून जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मसाले से तेल अलग होने लगा है।
इस तरह से जब दिखने लगे, इसका मतलब मसाला हमारा भून चुका है। मैं आपको यहाँ पर नज़दीक से दिखा रही हूँ। ये देखिए, तेल अलग होने लगा है। इसके बाद इसमें हमने जो सब्ज़ी भून के रखी है वो डालेंगे।
सभी सब्ज़ी डालने के बाद अच्छे से मिला दें। मैं यहाँ पर आधा कप पानी डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो एक कप पानी डाल सकते हैं। सब्ज़ी का थिकनेस आप अपने अनुसार रखें। अब हम इसको ढक के पाँच मिनट पकाएँगे। सब्ज़ी को पाँच मिनट तक लो मीडियम पर अच्छे से पकने दें। यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका है और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। हमारी बहुत ही स्वादिष्ट और यम्मी वाली मशरूम की सब्ज़ी बन के तैयार है। इसको आप रोटी के साथ, पराठा के साथ, चावल के साथ, किसी के भी साथ खाएँ, सबके साथ इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें। ऊपर से आप थोड़ा सा इस पर धनिया का पत्ता इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे, इसे देखने में अच्छा लगता है। चलिए मैं सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखने में जितना अच्छा लगता है, खाने में इसका स्वाद उससे भी ज़्यादा अच्छा है। और बनाना तो इतना आसान है, आप देख ही लिए। तो अगर आपको मेरे बनाने का तरीका पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और नए हैं तो सब्सक्राइब करें। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।